BIHAR के सियासी गलियारों में इस बात की अटकलें हैं कि आने वाले दिनों में JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष lallan singh का इस्तीफा हो सकता है। कुछ ज्यादा ही दूर की सोचने वाले तो यहां तक कह रहे हैं कि JDU के भीतर सब कुछ ठीक नहीं है और NITISH KUMAR को lallan singh की लालू से नजदीकी खटकने लगी है, इसीलिए वो lallan singh को हटाकर JDU की कमान अपने हाथों में लेना चाहते हैं। दूसरी तरफ ऐसी चर्चाएं भी हैं कि NITISH KUMAR असल में राजीव रंजन सिंह उर्फ lallan singh की राष्ट्रीय राजनीति में भूमिका बढ़ाने की तैयारी में है और ये सब उसी कवायद का हिस्सा है। तो आखिर सच क्या है? सबसे पहले ये समझते हैं कि ऐसी अटकलें आखिर लगाई ही क्यों जा रही हैं। दरअसल पहले 25 दिसंबर को पटना में होने वाला JDU का बड़ा कार्यक्रम रद्द किया गया। राष्ट्रीय अध्यक्ष lallan singh ने JDU राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक पहले ही 29 दिसंबर को बुलाने की सूचना जारी की थी। इसी बीच JDU की नेशनल एग्जीक्यूटिव की भी बैठक बुला ली गई। इसके बाद से ही JDU के भीतर उथल-पुथल देखने को मिल रही है और अटकलें लगाई जाने लगी हैं कि ऐसे बड़े-बड़े फैसले हो रहे हैं तो 29 दिसंबर को DELHI में कोई भारी भरकम निर्णय जरूर लिया जा सकता है। इन अटकलों को लेकर हमने पड़ताल की तो पहली बात में कोई दम नहीं दिखा, लेकिन दूसरी वाली बात में ज्यादा वजन नजर आया। lallan singh इस्तीफा दे ही देंगे, इसकी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन सूत्रों के हवाले से जो जानकारी आ रही है उसके अनुसार NITISH KUMAR lallan singh को राष्ट्रीय राजनीति में पूरी तरह एक्टिव करना चाहते हैं। दरअसल INDIA गठबंधन के दलों के बीच सीटों के बंटवारे, नेताओं के बीच बातचीत, चुनावी रणनीति समेत ऐसी कई बातें आने वाले छह महीनों में घटित होंगी, जिनमें काफी ज्यादा वक्त और डेडिकेशन की जरूरत होगी। JDU INDIA गठबंधन का महत्वपूर्ण घटक है। मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी के साथ NITISH KUMAR के लिए इस सब में इतना वक्त दे पाना शायद संभव नहीं होगा। इसके साथ ही उन्हें पार्टी की तरफ से ऐसा भरोसेमंद और जिम्मेदार आदमी चाहिए जो इन दायित्वों को निभा सके। lallan singh इन सब में फिट बैठते हैं। आसान शब्दों में कहें तो मिशन 2024 के लिए बड़ी जिम्मेदारी lallan singh को सौंपी जा सकती है और उन्हें पूरी तरह से राष्ट्रीय राजनीति के लिए एक्टिव किया जा सकता है। कहा जा रहा है कि lallan singh ने इसी को देखते हुए इस्तीफे की पेशकश खुद ही कर दी है। अब सवाल ये उठ रहा है कि फिर JDU अध्यक्ष पद पर कौन, तो इसके जवाब में ये सुनने को आ रहा है कि ऐन चुनाव के मौके पर किसी भी विवाद को टालने के लिए NITISH KUMAR ये जिम्मेदारी खुद अपने पास रख सकते हैं, यानी एक बार फिर से वो JDU अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाल सकते हैं। बहरहाल इन अटकलों की सच्चाई 29 दिसंबर को DELHI में सामने आएगी। तब तक के लिए हमें थोड़ा सा इंतजार करना होगा।